कौन सा इंजेक्शन किस काम आता है, डॉक्टर किस कंडीशन में, किस बीमारी में इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं, आज हम इसी के बारे में आपको बताएँगे। सबसे पहला इंजेक्शन हमारा Ethymsylate है, जो कि एंटीकोगुलेंट होता है। यह इंजेक्शन रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है। मिनोरिया डिसऑर्डर में, यानी बीमारी या डिजीज़ में उपयोग किया जाता है। मासिक धर्म के दौरान जो ब्लड आता है वो ज़्यादा मात्रा में आता है, उसे रोकने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। दूसरा यूज हमारा होता है पोस्ट ऑपरेटिव हीमोरेज, यानी जो ऑपरेशन के बाद ब्लीडिंग होता है उसे रोकने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। तीसरे कंडीशन, जैसे कि ब्लड किसी भी कारण से शरीर से बह रहा हो, उसे रोकने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है, यानी ब्लड को थक्का बनाने का काम करता है। नोज से या माउथ से या किसी एक्सीडेंटल का केस हो जिसमें ब्लड बह रहा हो, उसे रोकने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। Nobel Spas इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है जान लेते हैं। जैसे कि एब्डोमिनल पेन, अगर किसी के पेट में बहुत तेज़ी से दर्द हो रहा हो तो उस समय Nobel Spas इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। आंतों या पेटों में ऐंठन होने लगती है, उस समय Nobel Spas इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। स्टोन पेन, यानी अगर पथरी के कारण पेट में दर्द हो रहा हो तो उसमें भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। इमीपेनम इंजेक्शन के बारे में जान लेते हैं, इसका उपयोग कब किया जाता है, कहाँ किया जाता है, किस दिक्कत, किस परेशानी में। बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। ब्लड इन्फेक्शन और स्किन इन्फेक्शन में भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। आरटीआई इन्फेक्शन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस इंजेक्शन का उपयोग करता है। रिटॉक्सीमैम इंजेक्शन के बारे में जान लेते हैं। रिटॉक्सीमैम इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है, कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी में। इन्फ्लामेशन ऑफ ब्लड वेसल, यानी ब्लड वेसल में किसी प्रकार का सूजन आ गया हो तो उसमें भी इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। आर्थराइटिस, यानी जोड़ों से संबंधित बीमारी जो होती है उसमें भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग ल्यूकोमिया कैंसर में उपयोग किया जाता है। डॉक्टर और भी इस इंजेक्शन का उपयोग अन्य बीमारी में करते हैं। आर्टीसुनेट इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। जो कि ये एंटी मलेरियल इंजेक्शन होता है और इसका उपयोग मलेरिया की बीमारी में किया जाता है। लिंकोमाइसिन इंजेक्शन के बारे में जान लेते हैं, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है। लिंकोमाइसिन इंजेक्शन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन, यानी किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो तो उसमें इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। फ्रोसामाइड इंजेक्शन, जिसका ब्रांड नेम है लेसिक्स, इस इंजेक्शन का उपयोग कब किया जाता है, कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी में, चलिए जान लेते हैं।
एडीमा यानी हाथ या पैर में किसी प्रकार से सूजन हो गया हो तो उसमें इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। यानी अगर शरीर में पानी भर गया हो तो उस पानी को शरीर से बाहर निकालने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और अगर किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ गया हो तो उसे नॉर्मल करने के लिए लेसिक्स इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग किडनी फेलियर की समस्या में किया जाता है। यूरिनरी रिटेंशन यानी शरीर में कहीं पर यूरिन ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा हो गया हो तो उसे बाहर निकालने के लिए फ्यूरोसेमाइड इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए है। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें।